करेंट टाइम पर चूटेगी ना हाँ ये ट्रेन हमेशा करेक्ट टाइम पर ही छूटती है अच्छा सुनों जा और जाकर सीट नमर 37 पर बैठ हो कि अच्छा कि अच्छा का युथ यह यह अघर युथ यह जंदी आज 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 आज़ा पकड़ा कमाल करता है तुझे टाइमिंग सेंस नहीं है एक्सक्यूज मी टाइम सेंस के बारे में मुझे मत पता ना जैसे क्रिकट में कैप्टेंशिप के लिए मेहन्द सिंग्थोनी को उसी तरह जैसे आमर आकपर एंथोनी तो फिर लेट की हो गया वो क्या है पॉलूशन कम करने के ल जिन्ता क्यों करते हो वाहां देखो मुझे है किर वाहा गया रॉन गैश्चस्ट अरे लेगित संप्सक्राइशा किर भीए मुझे है उन्यूजभ करने मं किरे में संप्सक्राइश अरे नहीं हमाईश्ट के बिए थैसे बीचलिए रुए जाना डिश्ट में टूल जानी है हाँ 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 सूपर कैच यार स्लिप में कैच पकड़ लिया तुने मैं अब स्टॉप स्टॉप करके चिला रही थी यह क्या लोकल बस है जो रुख जाती यह हालो मैडम हमारा यह लड़का कितने सालों से पुल टॉक की तरह इंतिजार कर रहा था कि कब कोई आएगा सदनली आपने एंट रिली और इसने शारुकान के तरह आपको अंदर ले लिया कम से कम थैंक्स तो बोलिये मेरा मतलब धन्यवाद अपनी कृता किता दिखाए सापने बहरी है क्या जिससे जानता है उसे कोई धैंक्स कहता है क्या आँ तुम लिए से जानते हो हम तोनों हाइश्कूल सही क्लासमेट से इतने सालों तो कहां चली गई थी धनलक्षमी एट्स नन अफ यूर बिजनेस एक्स्क्यूज मी और सारी इसक्यूज मी तुम कमाइन क्लास कौन सी रेंज में कर रहे हो यह उस लड़की के बात करने से पता चल रहा है मुना देखने में तो वो मॉटन मोना लिसा जैसी दिखती है लेकिन उसका नम ब्लैक और वाइट से नवा जैसा क्यों है उस ब्लैक और वाइट हीरोईं के पीछे कलर फुल फ्लैश बैक है दस सा पहले मेरा एक दोस्त विवेक इसे डीप लव करता था मैं विवेक और धनलक्षमी एक ही स्कूल में पढ़ते थे विवेक स्कूल की हर लड़कियों को लव लेटर दिया करता था सारी लड़कियां उसे रिजट करती थी बाकी बची धनलक्षमी मुना मैं धनलक्षमी से प् हाई धनलक्षमी को यह रोज तुम पास कर दोगे क्याप प्लीज मुन्ना मैंने अपने पापा के जब से 25 रुपर चुरा के फ्रेंड्शिप डे के लिए मैंने यह कीचेन खरीदी है तुम मेरा नाम बोल के धनलक्षमी को देदोगे क्या है कि फ्रेंड्शिप डे धनलक्षमी थान्क यू मुन्ना मेरे पॉकेट मनी से खरच करके लाया हूं सम्भलकर रखना दनलक्षमी सू सवीट अब यू उस्टुपिट विवेक से दोस्ते क्यों कर लि तुमने धनलक्षमी ने कीचेन लेली उस दिन स्कूर का लाज़्ट दे था विवेक के लिए मैंने धनलक्षमी को प्रपोस किया धनलक्षमी, विवेक तुमसे बहुत प्यार करता है एक्चुली विवेक लब्स यू वेरी मच वाट यू फिल अबाउट हिम अ स्टुपिट विवेक को बता दे न, I'm not interested मेरी लिए तो मेरी स्टड़ी और मेरी फैमिली ज्यादे इंपोर्टेंट है मुन्ना, यह जमीन कूल है बचपन में जिस लड़की ने विवेक को रिजेक्ट कर दिया था आफटर सिक्स यर वो लड़की भागती हुई अचाना ट्रेन के अंदर आ गई पहले ही रिजेक्त कर दिया तो अब कैसे मानेगी क्यों नहीं मानेगी वो विवेक को इह भाई, क्या करने देखके जाना प्यरद आ क्या विवेक के पास दिबीक किया स्वाती क्या बर्द नहीं वो एक मैरा दिल क्या रहे हुं प्लीज मेरा प्यार एक्सेप्ट कर लो देखो विवेक प्यार जो होता है ना वह खुबसूरत फूल के जैसे होता है उसके खुश्बों अपने आप फैलनी चाहिए लेस्ट भी फ्रेंस नो प्लीज फोन करो उसे इस वक्त फोन करूं है शुब का में देरित नहीं करने चाहि अरे उसके लिए तू क्यों चिंता कर रहा है तेरा पुराना अकाउंट री ओपन हो गया है धनलक्षमी क्या इसकूल वाली मेरे साथ ट्रेंड में ट्रैवल कर रही है वो ऐसा अगर चाहे तो अन्थोनी से पूछ ले येलो से बद कर मैं मात करता हूँ सुनो विवेग बुन्दा ने मुझे सारी बाते बता दी है सुन तू जी के टाइम में तेरा प्यार कनेक्ट नहीं हुआ था फोर जी का टाइम चलना डाउनलोड करके दूंगा चिंता मत करो ऐसा दोस्त मिला है जरूर मेरे पिछले चनम में कोई पुन नहीं किये होंगे थ सुपर तेरा दिल बहुत बड़ा यार तुमारा काम करके मुझे बहुत बजाएगा अकाउंट नंबर सेट करता हूं अभी आचा सुन एक काम कर तू तयार होकर के जल्दी से शादी के मंदप में पहुंच जा हम लोग लड़की को लेकर सिधा वही पर आएंगे देखते आ दन लक्षमी क्या फीलिंग है यार स्वाति तुम अपने पालर का बिल खुदी पेकर देना निकल ले बिटा मुना कान इधर लाओ लेट्स स्टार्ट यॉर ओपरेशन जाड को जुकाने के लिए डाली पकर दी चाहिए पानी लेने के लिए लोटा लेना जाएमिंग नहीं है तो रायमिंग डायलोग मत बार अब क्या करना है सिधे मैटर पया मैटर सिर्फ इतना नहीं है उस लड़की को पटाने के लिए उसके आजू-बाजू के लड़कियों को ठिकाना है लगाना है और जमाना है आना हो तो आओ ने तुम्हें जाता हूँ हो मेरी सत्रेंगी लड़किया इधर है जानी पादी अधर जानी पादी अधर आखे नहीं खुले प्या करते हैं वह अलांग है लेडिज के लिए जगा खाली हो तो बैट ना फ्रेंड्शिप के लिए कोई पूस्ता थोड़ी है थाइंक्यू थोड़ी शेफ्ट हो जाती हूँ है ने वगल में कितनी एच्छी लर्की है थाए रादिका प्रिश्ट वाली रादिका यार शीज राम्या कितनी सुदर हो तुम ये रचिता ओ रचिता सो ब्यूटिफुल आमूल या तुमारे गाल देखकर ही पता चल गया कि तुम आमूल ही होगी अरे यार फिर्म अधरिस्टी की सारी हिरोई ने आस ट्रेंड में ही साव अगर आप हाथ नहीं देते तो हमारे धनलक्षमी की ट्रेंड मिस हो जाती बहुत बहुत शुक्रिया आपका जो अट्रिट्यूड है वो आपके दोस्त में नहीं है वान थैंक्स तो क्या एक स्माइल भी तो नहीं दी एक स्माइल तो देनी चाहिए ना यह तो मानौता है औ यह दान लक्षमी हाई हील पहन के रैम पुराफ करने वाली है अमारे लिए लक्षमी की तरह है बैठा क्यों है आओ उसके से छेज़ा जो तरी है है क्या हो गया है तुम्हें जब देखो तब हमेशा अपना मूह फेर दी रहती हो कोई प्रॉब्लम है अगर मन में कोई बात कुछ हो गया लेकिन आप है कि वही साइलेंस वही रियक्शन मैडम लाइफ में थोड़ा सा अपडेट हो जाओ कभी-कभी स्माइल भी तो करती रहो सेहत के लिए अच्छा रहता है बिना बच्छे के हसी को नॉन्सेस के लिए टॉक टाइम खत्म हो गया था ऐसा सोचा था म मैंने लेकिन बड़ा दिल रखकर बात की तुमने अमिताप बच्चन की फिल्म देखकर जो खुशी मिलकी है वैसी खुशी हो रही है मुझे कि विवेख लुट मुसीबत में है तू किसे ढूंड रही हो तूम ओ फ्रेंड्स को फ्रेंड्स को ओन लोगों तो एंथोनी कप का लेकर चला गया होगा अब तक तो अन्ताक्षरी शुरू भी हो गई होगी कि वो छड़ो धनलक्षमी तुमसे कुछ बात करनी है मुझे तुम क्या पूछने वाले हो मैं अच्छी तरह जानती हूँ मेरा ओपिनेंग जींज नहीं होगा अरे मैं वो नहीं पूछने वाला हूँ जो तुम सोच रही हो धनलक्षमी जब हाई स्कूल में थी तब तो इतनी बुरी दिखती थी लेकिन अब ये ग्लैमरस ब्यूटी कहां से बन गई वाट इस सिक्रेट आफ यूर ब्यूटी अंड ग्लो एल लेडी बल्ग निगल लिया है क्या वो क्या चॉकलेट है काने के लिए क्या स्माइल है यार